बड़ी खबर राजधानी दिल्ली से है, जहां पर शराब घोटाले में ED का एक और बड़ा एक्शन हुआ है, जिसने विपक्षी गठबंधन I.N.D.I.A की नींद उड़ा दी है। ये बड़ी खबर है, जहां Sanjay Singh के ठिकानों पर ED की रेड हुई है। नमस्कार, स्वागत है आपका the News पर, मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। तो शराब घोटाले में ED का ये एक और बड़ा एक्शन हुआ है। aam aadmi party के राज्यसभा सांसद Sanjay Singh के घर पर ED ने छापेमारी की है और आपको ये बता दें कि चार्जशीट में Sanjay Singh का भी नाम था, जिसके बाद अब ED ने ये बड़ा एक्शन aam aadmi party के सांसद पर लिया है, लेकिन उसने विपक्षी गठबंधन I.N.D.I.A की नींद उड़ा दी है। जाहिर तौर पर aam aadmi party के नेता पर जो एक्शन हुआ है इस भ्रष्टाचार के मामले में, उसको लेकर अब तमाम जो विपक्षी गठबंधन के नेता हैं, फिर चाहे वो आरजेडी के नेता हो, चाहे वो उद्धव ठाकरे की पार्टी के नेता Sanjay raut हो, कांग्रेस पार्टी से लेकर जेडीयू और तमाम राजनीतिक दल अब बौखलाए हुए हैं। उनकी बौखलाहट उनके बयानों में दिखाई दे रही है। इस पूरी कार्रवाई को लेकर एक बार फिर विपक्षी गठबंधन के नेताओं ने प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi पर हमला बोला है और ये कहा है कि दरअसल वो अपनी जो नीतियां हैं उनसे मुकाबला नहीं कर सकते, तो इस तरीके से ED और सीबीआई का इस्तेमाल कर रहे हैं। इतना ही नहीं, आरजेडी के नेता manoj jha ने यहां तक कह दिया कि यह सिलसिला चुनाव तक चलेगा क्योंकि BJP हार रही है। तो उस तरह की बौखलाहट है ये विपक्ष के नेताओं की। जाहिर तौर पर Sanjay Singh aam aadmi party के सांसद जो लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi और अडानी को लेकर BJP पर हमलावर नजर आए, लेकिन जिस तरीके से दिल्ली में ये बड़ा शराब घोटाला हुआ जिसमें पहले ही Manish Sisodia जेल में बंद हैं, उसके बाद अब aam aadmi party के सांसद Sanjay Singh के घर पर ये ED की रेड हुई है। ED के अधिकारी जो हैं, जो टीम है, वो उनके घर पर रेड कर रही है, पूछताछ भी की जा रही है, छानबीन लगातार हो रही है और इसको लेकर aam aadmi party भी बौखलाई और ये कहा कि डरपोक चौथी पास राजा की ये कहानी है। एक मीम शेयर करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi पर बड़ा हमला aam aadmi party ने भी बोला है, लेकिन वहीं उद्धव ठाकरे की पार्टी के नेता Sanjay raut भी बौखलाए हैं और उनकी तरफ से इसे तानाशाही करार दिया गया है। तो Sanjay raut ने जो News एजेंसी एएनआई से बातचीत करते हुए इस रेड पर बयान दिया है, उन्होंने ये कहा कि Sanjay Singh के घर जिस तरह से छापेमारी चल रही है उससे मुझे लगता है कि ये तानाशाही की हद है। ये Sanjay raut का बयान है, यानी उन्हें ये तानाशाही नजर आ रही है, लेकिन aam aadmi party arvindkejriwal सरकार पर लगातार शराब घोटाले को लेकर सवाल उठे हैं। Sanjay raut ने अपने बयान में sanjay singh को एक निर्भय पत्रकार भी कहा है और कहा है कि उनके घर में छापेमारी हो रही है, हमारे ऊपर छापेमारी होती है, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, झारखंड में छापेमारी होती है, लेकिन गुजरात, मध्य प्रदेश, असम और अन्य BJP की जहां पर सरकार है वहां पर छापेमारी क्यों नहीं होती, यह सवाल Sanjay raut की ओर से पूछा गया है। उन्होंने ये भी कहा कि अगर जानकारी चाहिए तो हम जानकारी देंगे कि किधर घपले हो रहे हैं। sanjay singh के घर जिस तरह से छापेमारी चल रही है उससे मुझे लगता है कि ये तानाशाही की हद है। ये Sanjay raut का बयान है इस पूरे एक्शन पर। जाहिर तौर पर ये एक बहुत बड़ा घोटाला है जिसमें पहले ही Manish Sisodia तिहाड़ जेल में बंद हैं, उन्हें जमानत नहीं मिल रही है और लगातार इस घोटाले में aam aadmi party के नेता फंसते जा रहे हैं। आपको ये बता दें कि विपक्षी गठबंधन में सिर्फ Sanjay raut ही नहीं बल्कि आरजेडी के नेता manoj jha की बौखलाहट भी देखने को मिली और उन्होंने कहा कि ये दुखद है लेकिन आश्चर्य की बात नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि अब ये सिलसिला चुनाव तक जारी रहेगा। पीएम Modi और Amit Shah ने इसकी औपचारिक घोषणा कर दी है। 2024 चुनाव, कल News क्लिक और तमाम पत्रकारों पर छापा पड़ा, आज sanjay singh पर छापेमारी हो रही है। तो ये साफ तौर पर उनकी तरफ से कहा गया है कि चुनाव जब तक होंगे तब तक ये छापेमारी का दौर देखने को मिलेगा।
जरूर होता, आश्चर्य नहीं हुआ। अब ये सिलसिला चलेगा चुनाव तक। प्रधानमंत्री जी Amit Shah जी की टीम ने आज घोषणा कर दी, आज ही नहीं कई हफ्तों से, कि आधिकारिक घोषणा हो गई है चुनाव की 2024 की। कल News क्लिक के ठिकानों पर, तमाम पत्रकारों पर, आज संजय जी पर, और आज ही हम हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू जी, तेजस्वी जी, हम लोग जा रहे हैं बेल सीक करने। तो ये एक पूरा परिदृश्य है। प्रणाम महामानव जी को और उनके सहयोगियों को। अब आप यही करेंगे, लेकिन एक बात बता देते हैं, हांडी भर चुकी है, फूटने वाली है, लेकिन इन संस्थाओं के जो चरित्र को आपने खराब किया है ना, कल को आप भी इसकी जिद में आएंगे, सनद रहे। मुझे ये, मुझे भी खबर है कि क्या-क्या सवाल पूछे गए। आप लोग Modi जी की नीतियों का इतना विरोध क्यों करते हैं? Modi जी की नीतियों का विरोध करने का मतलब समझते हैं, ये भी सवाल पूछे गए। बताऊं, अब इस देश में ये हालत है कि सरकार की कोई आलोचना करे तो उसे उठा करके डाल दो जेल में। फैसिस्ट स्टेट का एकदम मॉडल है, बिल्कुल सही वाला मॉडल, आदर्श मॉडल, लेकिन खत्म तो सब होता है।
वहीं कांग्रेस पार्टी के नेता भी तिलमिलाए हुए हैं, उनकी भी नींद उड़ी हुई है, क्योंकि जिस तरीके से ये जांच एजेंसियों की कार्रवाई अलग-अलग घोटालों के सिलसिले में काफी ज्यादा तेज हो रही है, पश्चिम बंगाल से लेकर राजधानी दिल्ली तक, उससे पहले ही विपक्ष में हड़कंप मचा हुआ है। लेकिन अब इस पूरी कार्रवाई को लेकर आपको मैं ये बता दूं कि कांग्रेस पार्टी के नेता प्रमोद तिवारी ने BJP का तानाशाही रवैया इसे करार दिया है और ये कहा है कि जोर जबरदस्ती, दमन, भय और आतंक का माहौल पत्रकारों के खिलाफ, उन नेताओं के खिलाफ BJP कायम करना चाहती है जो विरोधी दल के हैं, विशेषकर जो I.N.D.I.A alliance के हैं। और जिस तरह छापेमारी हो रही है वो निंदनीय है कि प्रमोद तिवारी कांग्रेस पार्टी के लीडर हैं, उनका बयान सामने आया है। तो कुल मिलाकर जो पूरा विपक्ष है, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को हराने के लिए विपक्ष तैयार हो रहा है, अब ED ने जैसे ही छापा मारा है, ये पूरा विपक्ष अब घबराया हुआ है, ये पूरा विपक्ष अब भड़का हुआ है और इस तरीके से उनकी जो बौखलाहट है वो उनके बयानों में साफ तौर पर देखने को मिल रही है। क्या आरजेडी, क्या जेडीयू, कांग्रेस से लेकर तमाम पार्टियों के नेता, जितने भी दल इस गठबंधन का हिस्सा हैं, वो लगातार Sanjay raut के घर पर दिल्ली में जो रेड हुई है उससे बौखलाए हुए हैं। कोई इसे तानाशाही बता रहा है तो कोई ये कह रहा है कि चुनाव तक ये सिलसिला चलेगा, तो कोई ये कह रहा है कि दरअसल अब ये मुकाबला जो है अपने काम और अपनी नीतियों से नहीं कर सकते, तो अब इस तरीके से ED, सीबीआई और आईटी ही इनके राजनीतिक हथियार हैं। ये जेडीयू के नेता नीरज कुमार का बयान है और इनका परेशान करना स्वाभाविक है, लेकिन परेशान करने की भी एक सीमा होती है। 2024 में जनता इन्हें परेशान करेगी। ये जो है नीरज कुमार जेडीयू के नेता हैं, उनका बयान सामने आया है। इसी कड़ी में समाजवादी पार्टी के नेता घनश्याम तिवारी का कहना है कि ये BJP पीएम Modi, Amit Shah और अडानी का नया तानाशाही मॉडल है। संसद में सांसदों के माइक्रोफोन म्यूट कर दिए जाते हैं और सांसदों को निलंबित कर दिया जाता है। ये पूरी तरीके से तानाशाही चल रही है, ये उनका कहना है।
भारतीय जनता पार्टी के नेता Amit Shah, अडानी और नरेंद्र Modi जी का ये नया तानाशाही मॉडल है, जिसमें संसद में माइक बंद कर दी जाती है, सांसदों को सस्पेंड कर दिया जाता है, वन नेशन वन बिजनेसमैन का मॉडल बुलंद किया जाता है, ब्रजभूषण जैसे लोगों को बचाया जाता है और जो सांसद, जो पत्रकार देश में लोकतंत्र की आवाज उठा रहे हैं, जनता की बात रखते हैं, महंगाई से लड़ने की बात करते हैं, रोजगार की बात करते हैं, संसद और लोकतंत्र की मर्यादाओं की बात करते हैं, संविधान की बात करते हैं, उनके ऊपर ED, सीबीआई, BJP के गुंडे, सोशल मीडिया की ट्रोलिंग और जितने तरह के विध्वंसकारी काम किए जा सकते हैं सब किए जाते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी बता रही है कि जिस तरीके से दिया बुझने से पहले फुकफुकाता है, उसी तरीके से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बुझने वाली है और उससे पहले फुकफुका रही है। अच्छे दिन देने वाली पार्टी अब इमरजेंसी के दिन ला रही है।
लेकिन आपको ये बता दें कि विपक्ष का जो चेहरा है वो कितना दोहरा है, कितना दोगला है, ये साफ तौर पर इस बात से समझा जा सकता है कि एक तरफ ये तमाम राज्यों में आपस में भिड़ रहे हैं, लेकिन जैसे ही भ्रष्टाचार के मामलों में कार्रवाई होती है ये तमाम लोग एकजुट नजर आते हैं। दिल्ली में ही अगर बात कर ली जाए तो शराब घोटाले को लेकर जो ED ने और सीबीआई ने aam aadmi party पर एक्शन लिया, उसको लेकर कांग्रेस पार्टी के नेता भी aam aadmi party पर हमलावर नजर आए। लेकिन उसके बाद जब ये गठबंधन तैयार हुआ तो आज उसी भ्रष्टाचार में लिप्त aam aadmi party का कांग्रेस समर्थन कर रही है। सवाल तो यही उठता है कि क्या कांग्रेस पार्टी की ये मजबूरी है समर्थन करना, या वाकई जो दिल्ली में वो कर रहे थे कुछ वक्त पहले, यानी aam aadmi party पर जो भ्रष्टाचार के वो आरोप लगा रहे थे, शराब घोटाले में जो एक्शन हुआ उसको लेकर aam aadmi party पर हमलावर नजर आ रहे थे, क्या वो सच था या आज जो ED का एक्शन शराब घोटाले में sanjay singh पर हुआ है, आज जो उनके बयान सामने आ रहे हैं, जो Modi की तानाशाही इसमें उन्हें नजर आ रही है, आज उनका ये बयान सही है? तो सवाल पूछे जाएंगे जाहिर तौर पर, और लगातार देश की जनता भी ये सवाल पूछ रही है। तो कुल मिलाकर जो आ, sanjay singh aam aadmi party के राज्यसभा सांसद हैं, और आपको ये बता दें कि News क्लिक पर चीन से फंडिंग के मामले में कल कार्रवाई हुई, लेकिन उसके बाद अब sanjay singh पर ये बड़ी रेड हुई है और खबर यही है कि दरअसल शराब घोटाले में ये पूरी कार्रवाई जो है वो ED ने की है, चूंकि दिल्ली में शराब नीति को बदलकर किए गए घोटाले की चार्जशीट में sanjay singh का नाम भी शामिल है और यही वजह है कि दरअसल इस पूरे मामले में ये एक्शन जो है वो ED ने लिया है। हालांकि दिल्ली शराब घोटाला मामले में sanjay singh का नाम चार्जशीट में अप्रैल में सामने आया था, जिसके बाद उन्होंने ED पर मानहानि का केस करने की परमिशन भी मांगी थी। sanjay singh ने यह भी दावा किया था कि उनको ED ने एक लेटर भेजकर कहा है कि उनका नाम चार्जशीट में गलती से जुड़ गया। sanjay singh ने अपने दावे में यह भी कहा कि ED के अधिकारियों ने उनसे माफी मांगी है और कहा है कि वो इस संबंध में बयानबाजी ना करें। हालांकि ED ने कहा था कि sanjay singh का नाम मात्र एक जगह गलती से राहुल सिंह के नाम पर लिख दिया गया था, बाकी तीन जगह पर उनका नाम बिल्कुल सही था, लेकिन aam aadmi party ने इसे मुद्दा बनाया, ED के खिलाफ Modi के खिलाफ। और लेकिन आज इस पूरे मामले में ये बड़ा एक्शन Sanjay singh पर हुआ है, जिसके बाद ये पूरा जो विपक्ष का अलायंस है ये भड़का हुआ है, तिलमिलाया हुआ है और कहीं ना कहीं इस एक्शन से उनकी भी नींद उड़ी हुई है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।